सर, नमस्ते सर, नमस्ते, कहिए, हम अजे की जमानत के लिए आए हैं उसकी कोई जरूरत नहीं, तुम जा सकते हो अजे, थैंक यू सर, थैंक यू सर, शर्मानी चाहिए तुम्हे, अजे बाबू, मेरी बेहन की रक्षा करके आपने जो हम पर आहसान किया है, मैं उसे जिन्दगी भर नहीं बुला सकता, इसमें एहसान के क्या बात है, नारी सिवा तो परमधर्म है गुरू का, इनके दिल में औरत के लिए अलग ही जगा है सुनिए, जर्ण मेरे साथ अंदर आईए, तुम नहीं, उठिए न, सुदा, तुम भी आओ आप लोग के साथ चाह पीजिए, मैं भी आया पकलो, चल्दी चलो, पतानी क्या समझ रखा इस घर को हा, क्या है तुछ अलग स्पेशिल बना रहे होंगे, यह औरते जो है न, हमारे यह बड़े गरीब है, पर दिल के बहुत है मैं सरा सब बाहर क्या गई, कि तुमने इन गुंडे मवालियों की महमान दारी शुरू कर दी, हाँ यह तुम कैसी बाते कर रहे हूँ, वो तो भला आदमी है अरे भला आदमी होगा तुम्हारे लिए, मेरे लिए तु जैसे वो गुंड़ा वैसी यह गुंड़ा अरे आइस्ता क्यों बोलू, मुझे किसी का डर है, अरे तुम्हारी बहन ने तो वैसे ही मेरा जीना हराम कर दिया है कल इसकी वज़े से भवानी हमारा घर जला देगा, फिर किसको बैसकी चाय पिलाओगे अरे ये तो छड़ी छड़ांग है, इन क्या भरोसा, कल दूसरी गली ना पलेगे, किन हमें तो इसी बस्ती में रहना है अब खड़ी खड़ी मेरा मूँ क्या देख रहे हो, अरे भवानी के तो हाथ पैर जोर कर हम माफी मांग लेगे, लेकिन इन गुंडे मवालियों को तो यहां से दफा करो अच्छा बबा ठीक है, मैं सब समझा लोगा क्या, मैं चेहती हूँ, अकल कब आईगी, कब तक मिट्टी के माधो बने रहोगे तुम, कान खोल के सुलो अगर लेकिने मावालियों के दिखाएगे तो आज मेरे तो वहाँ आज दो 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 साले शरीफ लोग, साले शरीफ लोग, जाग रहें अभी तक Mrs. David की बत्ती कौन है, अजे तुम, क्या मैं, तुम दारूपी के आया, इतना रात को कोई शरीफ आज में ऐसा दारूपी के आता है क्या हाँ शरीफ, शरीफ कौन है Mrs. David, आप उन तो गुंदा है, गुंदा, शरीफ लोग उस घर में रहते है आपको यकिन नहीं आता? बताए ऊज शरीफ लोग बाहर निकलो, बाहर निकलो जोग वारी इस दो दो आज गए शरी आता है…? हम बुलता है तो आप उपर चलो, में उपर चलो ये लोग अपको घर बुलाकर बेहसत किया गाली दिया, सलाए उपर में चलो ना में पर अभरना बथा ता ये लोग को जट के नीचे ता, जो सुन लिया वरना बताता है ये लोगो आपुचीज क्या है ये सब तुम्हारा की अधरा है हरी जग कि समझाओ नो उसे मैं क्या समझाओ आपूचीज किया या गाली दिया था तो बाग कसा बंगार लगा डालेगा शारी बस्ते को जड़ा कर राट कर देगा आपूचीज शला एक शरी बाद भी रही बचेगा इस बस्ते को अजय ओगार्ट ओगार्ट उठा मैं इसको समझ के अज़ना यू सुपिड नशा उत्रा के और पानी मारने को मंगता है वो क्या है मिसस डेविड शाम को अब बीच यही इस टाइम को हमारा घर खाली करो एक मिनित भी दर रुकने को नहीं मंगता है और यह लोग पकड़ो अपना पैसा तुम क्या समझता है हम पैसे कम होता जाए अरे वो तो टोनी वो साला टोनी का बच्चा हमारा हाथ जोड़ा हमारा पाउ में पढ़ा के इसको इधर में रखो ताप जा के हम तुम को रखा और तूम साला दारूपी के अख़्ा बस्ती के बम्बा-बम करता है? अरे छोकरी गभाई का इजट के बचा है? अक्का बस्ती गभाई को हिजट उतारेगा तूम त्यक थिक भॉला सिटर थीक बोला तूम इसको आपका पेपर में हेडलाइन पुरा इसका जह है कि इसने रात उदारूपे के बंबा बं किया है अरे मैं तो बोलतो आइसे आद्वी को बस्ते में क्या बंबे में नौन्टी कर देना मंगता है तु समझते क्या आपने आपको में शिस्टर का इरयन काईएढ़ में हेडला वे इसको प्रविका है शिस्टर करेंगा आता हुँगा अब यह तो मैं शूद किदर में जादा मैं ये बालती रखेगा शूद के लेका आपका रादा मेरा भी और अजर को जाना ना ओसने है यह इसा काम काई को करता है, और यह हमको Mrs. David, Mrs. David बोलता है, लेकिन हम तो इसको अपना बेटा का माफिक मानता है, और क्या, माँ क्या बेटे को गुश्टा नहीं कर दे कू सकता है? Mrs. David, बिलकुल कर सकता है, चाहे तो मार भी सकता है, लेकिन अगर बेटा माफिक मांग ले तो, Mrs. David, I am sorry, अपने को माफिक माफिस देन अवग तो उसको लुक्कळ चाहे तो आबर को से इसे पर ने हमके, जाओ, सबहें तो मैं कल रात के लिए बहुत शर्मिनदा हूँ देखिये, अगर मेरी जगह कोई और होता, तो क्या करता आपकी भाबे की बाते चिंगारिया बनकर, मेरे दिमाग में सुलग रही थी सोचा था शराब से बुझा लोगा, लेकिन सब कुछ उलट-उलट हो गया कल नशे की हालत में गिर गे थे आप देशा तो एक बहाना था, किरा मैं कई बार हूँ तो आप समल जाईए मेरे समलने ना समलने से किसी को क्या फर्क पड़ता है और अगर फर्क पड़ता हो तो Amen हम तुमको माफी मांगने का वास्ते इधर में भेजा और तुम स्टैचू का माफी कड़ा है चलो माफी मांगो, come on माफी तो यह मान चुके हैं लेकिन माफी तभी मिलेगी जब यह वादा कर लें That is good, बोलो हाथ लगाएंगा नहीं ओ, वो ECP का अदमी आया था बोला तुमको घर बेजो, और जेंट में काम है ECP? साहिब, आपको मिलने को कोई भवानी साब आया है भवानी? मेरे घर पर आने की हिम्मत कैसे की उसने ठेरो हमारी बात हैं घर की चौकट के बाहर ही होता बेतर है सुना था दो दर्वाजे किसी के लिए बंद नहीं होते है एक अस्पताल का और दूसरा पुलिस का लेकिन ये मेरा घर है और इसी घर की चौकट पर लिखा है वेलकम याने की स्वागतम नमस्ते इजाज़त हो तो मैं अंदा जाओं नमस्ते भावी जी नमस्ते मैं जकपती भवानी जिक्र चलता होगा कभी कभी मेरे नाम का इस घर में सिर्थ बने लोगों का जिक्र होता है देखा बावी भी नाराज आप भी दुखी और मैं भी परेशान और इस सब किस के वज़े से सिर्फ उस लड़के आजय के वज़े से जो ना आपका कुछ लगता है ना मेरा वज़े वो लड़का नहीं तेरे कर्म है भवानी जो तुझे मेरी चौकर तक खीज लाए है अरे हाँ राद बार मैं भी यही सोचा रहा कि बदनामी के इस दाख को किस तरह से थोया जाए और अचानक मुझे यह खयाल आया कि पैसा वो साबुन है जो बदनामी के हर दाख को धो सकता है और यही सोचकर मैं साबुन नहीं पूरी वाशिंग मशीनी उठाकर ले आया जी हाँ बड़कलाल जी साब ले आओ चलो उठाओ चलो यहां रख दो तुम लोग जाके बाहर बैटो चलो चलो यहां दो इस बक्से में इतने रुपएर शिवचरण शहाफ कि आप जिस स्थाने में काम करते हैं उसके सामने आप पचास माले की बेल्डिंग खड़ी कर सकते हैं जिसकी छट से आपका फुली स्टेशन माच इसकी डिविया नजर आएगा सबसे पहली बात इस घर में सिगरट पीना मना है और दूसरी बात गंगा भाई जी साहिब गंगा भाई ये साहब बकसा भर के नोट लाएं मुझे रिश्वत देने के लिए तुम इन में से जितने नोट लेना चाहो ले सकती हो सोच क्या रही हो साहिब मैं इस घर में ग्यारा साल से काम करती है आप पुलीस में इतने बड़े अफसर है कभी-कभी मेरे को दो-दो महिने के बात पगान मिलता है फिर इतना बकसा भर के नोट तो हराम की कमाई होगी न साहिब मैं जूटे बरतन मांचकर अपने बच्चे लोग को दो वक्त की रोटी खिला सकती हूँ लेकिन ऐसे हराम की कमाई पर थुकेगी भी नहीं सुन लिया भवानी जिस पुलिस ऑफिसर के घर में बरतन मांचने वाली का जमीर इतना बुलंद हो उस ऑफिसर के इमान की क्या कीमत लगाएगा तू उठा इस कच्च्रे को और दफाव जाई यहां से वरना रिश्वत देने का एक और चुर्म तुझ पर लग जाएगा इस वर्दी में बहुत कर्मी होती है सुचरंट साहिब इसलिए समझदार अफिसर रिश्वत के छीटों से इसे ठंडा करते रहते हैं वरना ही पहनने वाले को जला देती है तो फिर इस वर्दी से दूर ही रहना भवानी क्योंके इस वर्दी के अंदर बारूद से बना हुआ जिसम है अगर उस जिसम ने आग पकड़ ली तो वो धमाका होगा कि तेरे जिसम के चीतड़े चीटिया तक नहीं धून पाएंगी अब जा मंदर में जाकर अपनी जिन्दगी की दुआ मांग क्योंके मैं तेरी पाइल चीख मेनिस्टर साब के पास लेकर जा रहा हूँ गुड लुक गुड मॉर्निंग साब वट इस गुड अबावर इस मॉर्निंग हाँ तुम्हे नौ बजे आने को बोला था और अभी आ रहे हो सर वो क्या हुआ के देखो जिंदगी में थोड़ा सीरियस होना सीखो मैं जल्दी में हो तुम इतरह से जाके मेरो वो तुम्हे सब कुछ समझा देगी ओके सर जाए भवाने चलाओ डॉक्टर साब कैसे हैं वो बस समझ लिजे के मौत के मुझसे वापिस आ गए लेकिन अभी उनकी हालत नाजुक है खत्रे की कोई बात नहीं है हलो भवानी साब आपके लिए बुरी ख़बर है ACP शूचरम बच गया पान सर नहीं बटुकलाल तुझा ACP की खैरियत पूछने है अस्पिताल जाना है सुनिये मुझ खोलिये सुमित्रा तुमारे नसीब में मेरे साथ दुख जेलने के कुछ दिन और लिखे हुए है छी ऐसे अशुब बाते मत कीजी देखना आप बहुत जल अच्छे हो जाएंगे बिलकुल ठीक कहा आपने भावी जी कुछी दिनों में चंगे भल्ले हो जाएंगे वैसे जो कुछ भी हुआ अच्छा नहीं हुआ बाबी जी मैं तो कहता हूँ इस मामले की इंक्वाईरी उपर से होनी चाहिए दिनधार एक पुलीस आफिसर पर जानने होआ हमला ची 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 शरम की बात है मौनिंग सर आओ अजे सर मैंने अभी अभी भवानी के पी-ए को जाते हुए देखा वो यहां आया था? हाँ देखने आया था कि मैं जिन्दा हूँ के मर गया इसका मतलब आप जानते थे कि आपको मारने में इन लोगों की साज़श दी और कौन हो सकता है? तो फिर आपने इन लोगों को गिर्फदार क्यों नहीं किया? क्या फाइदा? वो अदालत में थाबित कर दे थे कि इस हादसे में उनका कोई हाद नहीं है उनके खिलाफ कोई गवाई भी नहीं देगा और फिर हमारे पास कोई सबूत भी तो नहीं है पहाध इस द्राइवर जडी चलो साथ साथ ये आपका पान गा डबबा मैने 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 जननन Cu हुआ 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 तेरे लिए दो बुरी खबरे हैं भवानी एक ACP साब बच गए और दूसरी अब तेरा बुरा वाक शुरू हो गया झाल झाल तेरा वार वानी कर द activist क्योंते हुआ datasets इस द पाल ऊवरी म Sol जींए काव्प जा रहा हुआ काव La इस दा, काव्प जडिश भंदो जडिए परी, हुआ तय, Св़यस मृषण ठहा दो दो हाए पर दो시 वर्धान, हरामसादे दर्वादा, खूर इंस्पेक्टर मर्दे दर्वादा, देखा, यही है वो हरामसादा जिसकी वज़े से तुम्हारे साप जिंदगी और मौत से अकेले जूज रहे, आज वो इसके जुनून का शिकार हुए, कल तुम्हारी बारी हो सकती है, और यही होता है जो भूग लगने पर अपने बच्चे तक निकल लेता है, तुम लोग तो फिर भी गहर हो, पाप की उम्र बहुत लंबी होती है साहब, लेकिन पापी की उम्र बहुत जोटी, मैंने जादा किताबे तो नहीं पड़ी साहब, लेकिन जिंदगी ने इतना जरूर सिख जो इमानदारी के आटे से बनी हो और सच्चाई की आज पर पकी हो, कोशिश करके देखो, बहुत सकुन मिलेगा